Hello guys, आज हम अनियन के क्रिस्पी पकौड़े बनाएंगे। इसके लिए हम तीन मीडियम साइज़ अनियन लेंगे और उस कुछ इस तरह से हम अनियन को काट लेंगे। फिर हम अनियन को एक बोल में लेंगे और उसमें एक मिर्ची को छोटी छोटी काट कर डालेंगे। फिर वन टीस्पून धनिया पाउडर, वन टीस्पून मिर्ची पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और कटा हुआ बारीक धनिया डालेंगे। बाद में वन टीस्पून अजवाइन डालेंगे। हम ये मिक्सचर को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। बाद में तीन बड़ी चम्मच बेसन डालेंगे। बेसन को अच्छी तरह से मिक्सचर के साथ मिक्स कर लेंगे। बाद में आधी कटोरी जितना पानी डालेंगे। हमारा मिक्सचर कुछ इस तरह से दिखेगा। अब इसमें हम आधे नींबू का रस भी डालेंगे। एक कढ़ाई में हम तेल को गरम करने के लिए रखेंगे। प्याज के पकौड़ों को और क्रिस्पी बनाने के लिए हम एक चम्मच गरम तेल डालेंगे। हमने जो बैटर तैयार किया है उससे हम हमारे पकौड़े तल लेंगे। हमारे पकौड़े जब तक गोल्डन ब्राउन ना हो जाए तब तक हम उन्हें फ्राई करेंगे। अब हमारे पकौड़े एकदम क्रिस्पी बन चुके हैं तो हम उन्हें निकाल देंगे। अब हमारे क्रिस्पी अनियन के पकौड़े तैयार हैं। इसको हम इमली और खजूर की खट्टी मीठी चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। If you like this video, subscribe to my channel.